Hello my beautiful souls, welcome to my YouTube channel tarot with shivi 888। Dear, अगर आप मेरे चैनल पर आए तो रिक्वेस्ट करूंगी सब्सक्राइब करें इस चैनल को। एंड अगर आपका मेरे आपको मेरा वीडियो पसंद आता है तो please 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 like this video. Start करते हैं हम आपकी रीडिंग को, देखते हैं कि आपके पर्सन की करंट एनर्जीज आपको लेकर क्या हैं। Okay, morning thoughts, let's see. Please guide कीजिए एंजल्स, मेरे जो भी व्यूअर्स हैं उनके उनके पार्टनर्स के MORNING THOUGHTS उनको लेकर क्या हैं, करंट थॉट्स क्या हैं, please guide me. Okay, forgiving and learning, ठीक है, वाओ कितना खूबसूरत कार्ड आया है, फॉरगिविंग एंड लर्निंग। ठीक है, यहाँ पर इस कार्ड को हम लेते हैं, इसमें लिखा हुआ है as you release and heal the past you experience more love in your present moments. ठीक है, तो मुझे ऐसा नज़र आता है कि यहाँ पर फिलहाल यूनिवर्स एंजल्स जो हैं आपकी कनेक्शन में, आपके जो पर्सन हैं उनको कुछ ये चीज़ समझाने की कोशिश कर रहे हैं कि आप सबसे पहले अपनी गलती देखना सीखिए कि आपकी गलती कहाँ हुई है। Because, uh, यहाँ पर ऐसा मैसेज है फॉरगिविंग और लर्निंग का, तो इंसान क्या कहता है कि मेरी कोई गलती नहीं है, सारी सामने वाले की गलती है, जिसकी वजह से उसके मन में कोई भी अपने आप को लेकर, अ, सिचुएशन नहीं होती, अपने आप को लेकर उसके मन में कोई गिल्ट, कोई पछतावा नहीं होता है और अपने आप को वो ऐसा समझता है कि मेरी गलती नहीं थी, इसलिए वो हर चीज़ को सीखने से भी मना कर देता है कि मैं क्यों सीखूं, मेरी गलती थी नहीं, सामने वाले की गलती थी, वो सीखे वो जाने। यहाँ पर यूनिवर्स इस पर्सन से कह रहे हैं कि अगर आप पास्ट को रिलीज़ नहीं करते हैं या फिर हील नहीं करते हैं, लर्निंग नहीं करते हैं और माफ़, माफ़ी मांगना या करना, ठीक है, माफ़ी मांगना भी और माफ़ी देना भी अगर नहीं सीखते हैं तो आप प्रेजेंट मोमेंट में भी लव को एंजॉय नहीं कर पाएंगे, ठीक है। आपकी लाइफ में आप जो बांटेंगे वही आएगा। अगर आप हेट बांट रहे हैं, ठीक है, लोगों से आप नफरत करते हैं, उन्हें आप माफ़ नहीं करते हैं, अपनी गलतियों से आप कुछ नहीं सीखते हैं, सारी कमियां आपको दूसरों में नज़र आती हैं, then आपको प्रेजेंट मोमेंट में कोई भी लव फील नहीं होगा। आपको आपकी सिचुएशन में वही फील होगा जो आप निकाल रहे हो, राइट, जो एनर्जी आप सेंड कर रहे हो यूनिवर्स में वही आपको रिफ्लेक्ट होगी, ठीक है। तो आपके जो पर्सन है इनसे कहा जा रहा है कि फॉरगिव एंड लर्निंग, ठीक है, मतलब फॉरगिव करो यानी कि माफ़ करो, माफ़ी मांगो अगर गलती है, अपनी गलती से सीखो, लर्न करो लेसन को, क्योंकि ऐसा नहीं हो सकता ताली कभी भी एक हाथ से नहीं बजती है, ठीक है। अ, एक इंसान जब एक्ट करता है तो दूसरा हंड्रेड परसेंट रिएक्ट करता है। ऐसा कभी नहीं होता कि एक ने एक्ट किया और दूसरे ने कुछ भी नहीं बोला, ठीक है। उसका रिएक्ट ना करना भी, किसी भी तरीके का रिएक्ट ना करना भी एक तरीके का इनजस्टिस है, ठीक है। उसको रिएक्ट करना होता है, बल्कि रिस्पॉन्स करना होता है, बहुत बेहतर तरीके से करना होता है। तो यहाँ पर यूनिवर्स इस पर्सन को यही बता रहे थे, सुबह से इस पर्सन के दिमाग में यही चल रहा है कि मुझे माफ़ी मांगनी चाहिए, ठीक है, मुझे अपनी गलती देखनी चाहिए। अगर नहीं देखेंगे तो फिर यूनिवर्स किसी और के थ्रू आपको वो चीज़ मिरर कराएंगे। एक इंसान के साथ आप क-, कोई गलती कर रहे हैं तो वो चलिए आपने कहा कि सामने वाले की गलती है, वही सेम सिचुएशन अगर दूसरे इंसान के साथ बन रही है, इसका मतलब है कि वो गलती, अ, सिर्फ सामने वाले की नहीं थी, कहीं ना कहीं आपकी भी थी, राइट। यहाँ पर है heart to heart conversation, honestly discuss your feelings with each other. So यहाँ पर हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन ये पर्सन करने की सोच रहे हैं, जहाँ पर ये पर्सन डेफिनेटली अपनी, अम, अपनी जो भी गलती है उसको भी मानेंगे एंड आपको, आपको भी माफ़ करेंगे, खुद भी माफ़ी मांगेंगे और ऑल्सो अपने लेसन्स को भी लर्न करेंगे जो भी इनसे गलती हुई है, ठीक है। यहाँ पर मतलब, अ, अपने लेसन को लर्न करके हार्ट टू हार्ट कॉन्वर्सेशन करना। तो इनके MORNING THOUGHTS में यही चल रहा है कि कैसे ये पर्सन आपसे बात करें, ऑनेस्टली अपने दिल की बात ये पर्सन आपसे बोलें, क्योंकि डेफिनेटली गलती हुई है इस पर्सन से, लेकिन उन्होंने सारा बोझ आपके ऊपर डाल दिया, सब कुछ आपको बोलकर ये खुद निकल, निकल लिया और इन, इन्होंने सारा ब्लेम आप पर लगा दिया। बट यूनिवर्स सब देख रहे हैं बैठकर, ठीक है, वो ऐसा होने नहीं देते हैं, ठीक है। अगर आप ऐसा करने की एक इंसान के साथ कोशिश करेंगे तो दूसरा इंसान भी जो आ रहा है आपकी लाइफ के अंदर वो भी सेम तरीके से आएगा, वो भी आपको वही चीज़ें मिरर करेगा। उसके बाद आपको रियलाइज़ होगा कि यहाँ पर गलती सिर्फ आपकी नहीं थी, उनकी खुद की भी थी, ठीक है। नाउ यहाँ पर कार्ड है love yourself first soulmate, ठीक है। यहाँ पर ऐसा है your self respect makes you more romantically attractive. अब यहाँ पर ना मतलब जैसे मैं अक्सर करके बोलती रहती हूँ सेल्फ वर्थ, सेल्फ रिस्पेक्ट, तो आप लोग को लगता होगा कि ये सिर्फ मैं बोल रही हूँ। देखिए यहाँ पर भी लिखा है your self respect makes you more romantically attractive, ठीक है। तो जब आप अपनी रिस्पेक्ट के लिए स्टैंड लेते हो ना तो आप और ज़्यादा अट्रैक्टिव लगते हो। जब आप सेल्फ लव में होते हो, सेल्फ रिस्पेक्ट में होते हो, ठीक है, खुद के लिए आपने डिसीजन ले रखी होती है, पावरफुल वुमेन पावरफुल मैन की तरह आप एक्ट करते हो, वो वास्तव में कहीं ना कहीं आपकी पर्सनालिटी को बहुत ज़्यादा अट्रैक्टिव बनाता है। आप खुद एक चीज़ नोटिस कीजिए, कोई एक ऐसा इंसान है जिसकी पर्सनालिटी बहुत पावरफुल है, ठीक है, हाँ मतलब आ, उसकी पर्सनालिटी बहुत डैशिंग है, ठीक है, स्मार्ट है, इंटेलिजेंट है, सोच समझ कर बोलता है या बोलती है, और कहीं ना कहीं बड़ी अट्रैक्टिव ऐसी पर्सनैलिटी के लोग आपको जो कॉन्फिडेंट होते हैं, स्ट्रेंथ होती है जिनमें, वो बहुत अट्रैक्टिव नज़र आते हैं। उसी जगह पे कोई दूसरा इंसान है तो बड़ा भोला भाला सा है, सबसे बड़ा हंस हंस के बात कर रहा है, ठीक है, और कुछ भी बोल रहा है और सब लोग के बीच में बैठा है। तो आप देखिए दोनों की जो पर्सनैलिटी होगी ना, आपको ज़्यादा पर्सनैलिटी किसकी अच्छी लगेगी? उस इंसान की जो बहुत स्मार्ट है, आराम से बात कर रहा है, ठीक है, हिसाब का बोल रहा है, कम बोल रहा है, ठीक है, ऐसे इंसान आपको ज़्यादा अट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। लोगों की पर्सनैलिटी ऐसी ही होनी चाहिए, ठीक है। आप ज़रूरत से ज़्यादा घुले मिले टाइप्स रहते हो तो उसकी वजह से लोग आपको, आपका ऑरा उतना अट्रैक्टिव नहीं लगता है, ठीक है। वो चीज़ है कि आप में वो भोलापन देख के लोग आ, आपको चार्मिंग टाइप्स बोल सकते हैं। तो यहाँ पर मेरे को वो एनर्जी नज़र आ रही है कि आपके जो पर्सन है वो आपकी रिस्पेक्ट यहाँ पर करते हुए नज़र आ रहे हैं, लाइक आपकी रिस्पेक्ट बढ़ गई है उनके मन में। And soulmate, yes this is your soulmate, yes. आपके पर्सन को ये भी रियलाइज हुआ है कि आप उनके सोल पार्टनर हैं, सोलमेट। ओके, सो इस चीज़ को वो रियलाइज भी कर रहे हैं कि yes this is your soulmate, like आप इस पर्सन के you know soul partner हैं, सोलमेट हैं, ठीक है, ये चीज़ यहाँ दिखाई दे रही है। And let go of control issues worth waiting for. यहाँ पर ऐसा भी नजर आ रहा है कि आपके पर्सन के दिमाग में सुबह से ये चल रहा है कि अब वो कभी भी कनेक्शन में आपको कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करेंगे, लाइक कंट्रोल इश्यूज को रिलीज करते हुए पर्सन नजर आ रहे हैं। Allow the situation to unfold naturally. जो चीज़ें नेचुरली होती हैं, जो चीज़ें नेचुरली खूबसूरत हैं, उनको कंट्रोल करके इंसान बिगाड़ देता है। तो ये पर्सन के दिमाग में सुबह से यही चल रहा है कि कभी भी वो कंट्रोल नहीं करेंगे इस कनेक्शन को, या कंट्रोल इश्यूज से ये पर्सन दूर रहेंगे, क्योंकि इस पर्सन ने कंट्रोल किया है, आ, हमेशा आपको अपने अकॉर्डिंग चलाने की कोशिश की है। यहाँ पर आप देख सकते हैं कि कैसे वो राजा जो है कहीं ना कहीं काम करवाने की कोशिश कर रहा है, ठीक है। तो जो भी कंट्रोल इश्यूज रहे हैं you know आप लोगों की लाइफ के अंदर जो भी कंट्रोल इश्यूज रहे हैं, आपको कंट्रोल किया गया है, आपको ऐसा लगा है कि मेरी चलती नहीं है, सिर्फ और सिर्फ मेरे पार्टनर की चलती है, तो इस चीज़ को आपके पर्सन let go करते हुए नजर आ रहे हैं। Worth waiting for, divine timing is at working in work in your life. देखिए आपका पर्सन हमेशा आपकी तरफ आ जाते हैं, कभी भी आ जाते हैं, कभी भी चले जाते हैं, ना वो खुद की रिस्पेक्ट ठीक से करते हैं, ना आपकी रिस्पेक्ट ठीक से करते हैं। यूनिवर्स ने भी कह दिया है कि यहाँ पर आपको जिस चीज़ की कदर नहीं, वो चीज़ आपको तब तक नहीं मिलेगी जब तक कि आप उसकी कदर करना नहीं सीख जाते। सो वर्थ वेटिंग फॉर, अब इंतज़ार करो और इंतज़ार करो उस टाइम का जब आप उस चीज़ के लायक हो जाते हैं। वर्थ, आप उस चीज़ की वर्थ शो करो कि आप हाँ उस चीज़ के लायक हैं, उस कनेक्शन के लायक है, तब हम आपको वो कनेक्शन दें, ठीक है। मतलब जैसे आप यूनियन चाहते हो, आप डिवाइन टाइमिंग चाहते हो, आप चाहते हो मैरिज, ठीक है, आपका पर्सन चाहता है मैरिज, तो मैरिज यूनिवर्स तब करवाते हैं जब आप एक दूसरे की कदर करते हो, जब आप एक दूसरे को रिस्पेक्ट करते हो, अनकंडीशनल लव करते हो। जहाँ पर आप कंट्रोल कर रहे हो, ठीक है, अपनी गलतियों से कुछ नहीं सीखना है, सारा ब्लेम आप सामने वाले पर डाल रहे हो, आपको अपनी गलती कहीं कुछ नहीं दिखाई दे रही, ठीक है, और हर चीज़ में आपको एक इशू है, तब तक यहाँ पर कोई मतलब नहीं है डिवाइन टाइमिंग। ऐसी डिवाइन टाइमिंग आती भी नहीं है। डिवाइन टाइमिंग उनकी आती है जो आ, मतलब एक दूसरे के प्रति बहुत ज़्यादा डेडिकेटेड होते हैं, ट्रू लव करते हैं, अनकंडीशनल लव करते हैं, सिर्फ अपनी इच्छाओं की पूर्ति के लिए काम नहीं करते, ठीक है, मतलब अनकंडीशनल लव करते हैं, पास हैं तो भी ठीक, दूर हैं तो भी कुछ नहीं बदल रहा है, कभी कंट्रोल करने की कोशिश नहीं करते। ऐसे लोगों का यूनियन डिवाइन खुद करवाते हैं, ठीक है। सो ये चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। ओके, सो यहाँ पर है it is safe for you to love, open your heart to give and receive the highest energy of all. यहाँ पर आपके जो पर्सन है वो सुबह में ये भी सोच रहे थे कि अब उनको इक्वल गिव एंड टेक करना है, ठीक है, मतलब जितना वो देते हैं उतना उन्हें रिसीव भी करना है, जितना वो रिसीव कर पाते हैं आपसे उतना उन्हें आपको देना भी है, ठीक है। पहले इनके मन में ये चीज़ आ गई थी कि ऐसा इन्हें करना चाहिए या नहीं करना चाहिए। इनके मन में पहले ये था कि ये क्यों ज़्यादा करें, आप तो कम करते हो, या फिर इतना डेडिकेशन आपकी तरफ से फील नहीं हो रहा था, ठीक है, या फिर अपने दिमाग का इस्तेमाल ज़्यादा कर रहे थे। तो यहाँ पर ऐसा नज़र आता है कि इस वक्त में आपके जो पर्सन है वो कह रहे हैं it is safe for you to love, ठीक है। यहाँ पर इंपॉर्टेंट है कि आपके पर्सन गिव और रिसीव करें इक्वल, ठीक है। सो, यहाँ पर मुझे ये चीज़ नज़र आ रही है। कोडिपेंडेंसी से कनेक्शन पूरी तरीके से बाहर जा रहा है, आप भी बाहर जा रहे हो, आपके पर्सन भी बाहर जा रहे हैं। Codependency, addictions are affecting your romantic life. बहुत लंबे समय से आपके कनेक्शन को एडिक्शंस अफेक्ट कर रहे थे, आपके रोमांटिक लाइफ को एडिक्शंस अफेक्ट कर रहे थे। एडिक्शन कैसी कि तुम तो सिर्फ यू यू आर माइन, तुम तो सिर्फ मेरे हो, ठीक है, तुम कहीं नहीं जा सकते। और इस तरीके की जो चीज़ें थी आपके कनेक्शन में, और आप दोनों एक दूसरे को कंट्रोल करने की कोशिश करती है, करो ये मत करो, ये ये खाओ ये मत खाओ, ठीक है, मुझसे अभी बात करो, बात क्यों नहीं की, कहाँ थे, इस तरह की जो चीज़ें थी, कोडिपेंडेंसी थी इस कनेक्शन में। यहाँ से भी आपके जो पर्सन है वो निकलते हुए नजर आ रहे हैं। Stay optimistic, stay optimistic about your love life. आपके पर्सन जो है वो आशावादी नज़र आते हैं इस कनेक्शन को लेकर, पॉजिटिव हैं, ठीक है। बहुत कुछ चेंज हो रहा है, बहुत कुछ इस पर्सन के अंदर जो नेगेटिव है धीरे धीरे करके यूनिवर्स से रिलीज कर रहा है। लेकिन यहाँ पर नज़र आता है कि जब तक आप दोनों लोग एक दूसरे की वर्ड को ठीक तरीके से रियलाइज़ नहीं करते एंड आप एक दूसरे को कहीं ना कहीं बहुत ही अच्छे तरीके से एक्सेप्ट नहीं करते, लाइक डेडिकेटेड नहीं होते, तब तक यहाँ पर डिवाइन टाइमिंग नहीं आता है, ठीक है। किसी एक के काम करने से डिवाइन टाइमिंग नहीं आता, दोनों को सेम चीज़ें रियलाइज़ करनी होती है, लर्न करनी होती हैं, फॉरगिव करनी होती है, एक्सेप्ट करनी होती है, अपने आप में चेंज लाना होता है, देन जाकर यूनियन पॉसिबल है, ठीक है। इस तरीके की यूनियन पॉसिबल है, लेकिन उसके बीच में आप दोनों एक दूसरे को स्पेस देना होता है, सेपरेशन का, सेपरेशन में जाना होता है, ताकि दोनों एक दूसरे के लिए थोड़ा सोच सकें और अपने ऊपर काम कर सकें। लेकिन अगर आपको यूनिवर्स ने सेपरेशन में डाला, नो कॉन्टैक्ट में डाला, लेकिन आप इसके बाद भी हरकतें करते जा रहे हो, पीठ पीछे आप बातें करते जा रहे हो, सेपरेशन में रहने के बाद भी आप सारी हरकतें कर रहे हो, सारी अपनी डिज़ायर फुलफिल कर रहे हो पीठ के पीछे, ठीक है, यूनिवर्स के सेपरेट करने के बाद भी आप अपनी नीड्स को लगातार पूरी कर रहे हो, तो फिर ऐसे केसेस में डिवाइन टाइमिंग बढ़ता चला जाता है, क्योंकि आप कुछ भी रियलाइज़ थोड़ी ना करोगे उस टाइम पर। आपको, आपको आपके पर्सन को एक दूसरे की एनर्जी मिलती रहेगी और आप दोनों का काम चलता रहेगा, काम चलता रहेगा, यूनिवर्स भी देखते रहेंगे, आपका पर्सन काम चलाता रहेगा, आप अटके रहेंगे, ठीक है, और कुछ भी नहीं, कोई भी रिजल्ट नहीं निकलेगा ऐसे केसेस में, क्योंकि यूनिवर्स कहेगा ना आपने कुछ सीखा ना आपने अपने पर्सन को कुछ सीखने दिया, ठीक है। और जो लोग भी नो कॉन्टैक्ट में जाकर यूनिवर्स को ट्रस्ट करते हुए ये देखते हैं कि क्या वर्थ है उनकी, उसके अकॉर्डिंग चीज़ों को आने दिया जाए, वहाँ पर यूनियन बहुत जल्दी पॉसिबल होते हैं, ताकि आपका पर्सन आपकी वर्थ को रियलाइज़ करे और आपको वर्थ के साथ अपने लाइफ में रखे, ठीक है। ऐसी लाइफ में वो आपको रख भी ले अगर, तो क्या फ़ायदा है जहाँ पर वो आपको you know पीठ पीछे आपके साथ बहुत सही है और आगे फेस के सामने या फिर आ, बाहर दुनिया में, सोसाइटी में you know कोई अस्तित्व ही नहीं है। सो यहाँ पर इस तरीके की चीज़ों को अगर आप अपनी लाइफ के अंदर अलाउ करते हो तो यूनिवर्स कहता है कि ठीक है, अगर आपको अलाउ करना है तो इट्स योर चॉइस, ठीक है, तो वो आपकी फिर कोई भी सिचुएशन में हेल्प नहीं करते हैं। लेकिन आप अगर इस सिचुएशन को मना करते हैं, ठीक है, आप अपने माइंड बॉडी सोल पर कंट्रोल करते हैं और एक राइट डिसीजन चाहते हैं, अपनी लाइफ को एक वर्दी डिसीजन चाहते हैं, तब आप कहीं ना कहीं लेट गो करते हैं, ठीक है। तो बहुत डिफरेंस है। इंसान कहता है यूनियन नहीं हो रहा है, यूनिवर्स तुमको जज कर रहा है, वो देख रहा है कि तुम कैसे काम करते हो, कैसे इंटेंशन के साथ काम करते हो और कितनी खूबसूरती है तुम्हारे काम करने की चीज़ में। अगर तुम्हारी बहुत अच्छी चीज़ें हैं तो उस हिसाब से हम तुम्हें रिजल्ट देते हैं, लेकिन तुम हर चीज़ को खुद ही कंट्रोल करना है, हर चीज़ को तुम्हें खुद ही करना है, देन फिर करो जो तुम्हें अच्छा लग रहा है वो करो, ठीक है। यू डिज़र्व लव. आपके जो पर्सन है वो ये भी आपके बारे में सोच पा रहे हैं कि आप लव डिज़र्व करते हैं, आप लवेबल हैं। अगले व्यक्ति को आपने अपने बारे में सोचने का मौका दिया, उससे सेपरेशन में जाके, उससे नो कॉन्टैक्ट में जाके, अगर वो आपके बारे में सोच पाता है, अगर वो आपके बारे में अच्छा समझ पाता है, तब तो आप दोनों एक दूसरे के साथ रहना डिज़र्व करते हो। नहीं तो ऐसे आप लाइफ टाइम पीछे पड़े रहेंगे एंड uh, वो इंसान आपको पीछे घुमाएंगे और आपके हिस्से में कोई भी रिजल्ट नहीं गिरेगा, शून्य रिजल्ट आएगा, ज़ीरो। ये चीज़ मुझे यहाँ पर नज़र आ रही है। आपके पर्सन आपको लव, आपको मतलब डिजर्विंग मान रहे हैं, आपको लवेबल मान रहे हैं। इस वक्त में कोडिपेंडेंसी से वो हद तक, बहुत हद तक बाहर आ गए हैं। बहुत हद तक आपकी जो भी याद है, आपकी जो मेमोरीज हैं, उन्होंने इस पर्सन को चेंज किया है और बहुत हद तक आपने जो यूनिवर्स पर ट्रस्ट रखा है, यूनिवर्स ने भी अपना काम बखूबी तरीके से किया है।
ठीक है, वो कहते हैं ना सब्र का फल मीठा होता है, ठीक है, तो सब्र का फल मीठा होता है, लाइक आपको सब्र रखना पड़ता है, ठीक है। अब आप ऐसा सब्र रखते हैं अगर कि आप सामने कुछ नहीं है लेकिन आप पीठ पीछे बहुत कुछ हैं, ठीक है, आप आपके पर्सन कनेक्शन में हैं ऑलरेडी और उसके बाद आप कमिटमेंट एक्सपेक्ट करते हैं तो बहुत कम चांसेस हैं आपको, मतलब पॉइंट वन परसेंट चांस है कि आपको कमिटमेंट मिलेगी, क्योंकि आप ऑलरेडी सामने वाले को फुलफिल कर रहे हैं। ये चीज़ नज़र आ रही है। बहुत सारे लोग के पर्सन उनको एंगेजमेंट एंड वेडिंग, वाओ, बहुत सारे लोग का एंगेजमेंट और वेडिंग का टाइम नज़दीक आ रहा है। सो कॉन्ग्रेचुलेशंस भाई, डेफिनेटली इस रीडिंग को क्लेम करें। वीडियो पसंद आए तो please like this video, subscribe my channel. Thank you guys.